Welcome back to my channel. आप लोगों को हमारी तरफ़ से ईद मुबारक। आज हम Eidspecial में लेके आए हैं शीर खुरमे की रेसिपी। बहुत इजी तरीके से हम शीर खुरमा बनाएँगे। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। चलिए हम फटाफट से बनाना शुरू करते हैं शीर खुरमा। इजी तरीके से हम बनाएँगे। ये हमारा 50 ग्राम सेवई है, 250 ग्राम खोया है, एक कप से थोड़ा सा कम चीनी है। चीनी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकती हैं। वन टीस्पून इलायची पाउडर, थोड़ा सा ज़ाफ़रान हमने भिगो के रख दिया है। वन टेबल स्पून चिरौंजी, टू टेबल स्पून बादाम, टू टेबल स्पून पिस्ता, टू टेबल स्पून काजू और पाँच से छः पीस छुआरे। इन सबको हमने भिगो कर और बारीक से चॉप कर लिया है। ये हमारा हमारा डेढ़ लीटर से ज़्यादा दूध है। ये फुल फैट दूध है, ये पका हुआ दूध हमने फ्रीज़ में रख दिया था। कढ़ाई में थोड़ा सा हमने पानी ऐड कर दिया है, अब उसमें हम दूध ऐड कर देंगे। बहुत फटाफट ये बन जाने वाला रेसिपी है। अभी तक आप लोग नहीं बनाए हैं तो फटाफट से वीडियो देखिए और फ़ौरन से बनाना शुरू कर दीजिए। अब हम अपने ड्राई फ्रूट को फ्राई कर लेंगे और दूध को अच्छे से उबलने देंगे। बहुत जल्दी से बनेगा ये और बहुत टेस्टी बन के तैयार होगा। हमने छुआरे को ऐड कर दिया है। अब ये भीगा हुआ ड्राई फ्रूट था, इसको हम धीमी धीमी आंच में सारे ड्राई फ्रूट को फ्राई करेंगे, सारा इसका मॉइस्चर ख़त्म कर लेंगे। अब हम सारे ड्राई फ्रूट ऐड कर देंगे। ईद का एकदम स्पेशल डिश है ये ये सभी के घरों में बनता है। सब अपने तरीके से बनाते हैं। कंडेंस मिल्क वगैरह हम नहीं डालेंगे, हम खोए में बनाएँगे। बहुत ही टेस्टी बन के ये तैयार होगा। हमारे वहाँ तो बहुत सबको पसंद आता है। आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपका शीर खुरमा कैसा बना है और हमारा रेसिपी आपको कैसा लगा।
अभी दो से तीन मिनट हम अपने ड्राई फ्रूट को अच्छे से फ्राई कर लिए हैं। अब हम सेवइयाँ अपना थोड़ा सा एक मिनट के लिए भून लेंगे। सेवई हमारी भुनी हुई है, लेकिन थोड़ा सा घी में भी भून लेना है। हम देसी घी में बना रहे हैं, आप घी में ही बनाइए, चाहे डालडा घी में बनाइए, चाहे देसी घी में बनाइए। ऑयल में बिल्कुल मत बनाइएगा, ऑयल में एकदम इसका टेस्ट एकदम ख़राब हो जाएगा। अब एक मिनट हम सेवई को भी अपने भून लेंगे। सेवई भी हमारी भुन चुकी है। अब इसको हम निकाल लेंगे दूसरे बर्तन में। अब हम खोया को भी थोड़ा सा भुनेंगे, बिल्कुल एकदम मेल्ट होने तक हम खोया को भूनेंगे। ज़्यादा इसको भूनेंगे नहीं, ना ज़्यादा कलर देंगे, बस थोड़ा सा इसका कच्चापन निकल जाए। हाथों से इस तरीके से मसल के हम कढ़ाई में ऐड कर दिए हैं। अब बस एक मिनट के लिए हम खोए को भी भून लेंगे। अब हमारा दूध भी अच्छे से उबल गया है। ये चीनी हम ऐड कर देंगे। चीनी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं आप। चीनी हमारा मेल्ट हो चुका है। खोया भी हमारा अच्छे से हो गया है। अब हम खोए को भी दूध में ऐड कर देंगे। देखिए कितना फटाफट से बन रहा है। सारे खोया को भी हम दूध में ऐड करके इसको भी हम एक मिनट के लिए पका लेंगे। स्पैचुला से इस तरीके से दबाते हुए हम खोया को भी मिक्स कर लेंगे दूध में अच्छी तरीके से। अब इसमें हम बाकी के इंग्रेडिएंट्स भी ऐड कर देंगे। सारे ड्राई फ्रूट हम ऐड कर देंगे। थोड़ा सा हम पिस्ता गार्निश के लिए निकाल लिए हैं। साफ़रान भी हम ऐड कर देंगे। इलायची पाउडर भी ऐड कर देंगे। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब सेवइयाँ ऐड कर देंगे। अब सब कुछ हम अच्छे से मिक्स कर चुके हैं। अब दो से तीन मिनट हम इसको दो से तीन मिनट हम सेवई डाल के पका लेंगे अच्छे से। देखिए हमारी शीर खुरमा बन के तैयार हो चुका है। देखिए कितना अच्छा देखने में लग रहा है, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुआ है। अब इस ईद में ज़रूर बनाइए। अब दो से तीन ड्रॉप हम केवड़ा एसेंस ऐड कर देंगे। हम ज़्यादा ऐड नहीं करेंगे। केवड़ा एसेंस डालने से खुशबू बहुत अच्छी आएगी। अब हम चूल्हे को बंद कर देंगे, इसको ठंडा कर लेंगे। ठंडा करके आपको सर्व करके हम दिखाएँगे। देखिए अब हम सर्व करके दिखाएँगे, ठंडा हो चुका है। आप लोगों ने नहीं बनाया है तो फटाफट जाइए वीडियो देख के फ़ौरन से बना लीजिए। आपने हमारे वीडियो को देखा, बहुत बहुत शुक्रिया। इस ईद में ज़रूर आप बनाइए। एक बार फिर से आप लोगों को ईद के बहुत बहुत मुबारक हो। इस तरीके से ज़रूर बनाइए, ईद में बनाइए, बकरा ईद में बनाइए, कभी भी आप बना के इसको सर्व कर सकती हैं, खा सकती हैं।